तो क्वेश्चन नंबर वन है आपकी कॉमनैलिटी, यानी ये मैं हमेशा डिस्कस करती हूँ कि डिफरेंसेस क्या हैं पियाजे और वाइगोत्स्की में और कॉमन क्या है। कॉमन ये है कि कंस्ट्रक्टिविस्ट लोग हैं, रचनावादी हैं, बच्चे को एक्टिव रखने पे फोकस करते हैं, ठीक है ना। तो पियाजे और वाइगोत्स्की के सिद्धांतों में एक प्रमुख समानता पूछी हमसे। क्वेश्चन को ठीक से अगर पढ़ लिया तो आधा काम वहीं हो जाता है। समानता क्या है पियाजे और वाइगोत्स्की की थियोरी में? पहला ऑप्शन है involvement and engagement of children in their own learning, बच्चों की स्वयं की शिक्षा में संलग्नता और जुड़ाव, यानी बच्चे एंगेज महसूस करें अपनी ही लर्निंग की प्रक्रिया में, वो एंगेज होकर के सीखें, यानी एक्टिव रहें। जहां बच्चा अपना सीधा सा फंडा है, जहां बच्चा एक्टिव है वो ऑप्शन बेस्ट है। बाकियों से अगर जिस ऑप्शन में सबसे ज्यादा एक्टिव है बच्चा और बच्चे को कोई नुकसान नहीं हो रहा, उसको चोट नहीं लग रही एक्टिव होने से, तो वो ऑप्शन बेस्ट है। बाकी के तीन ऑप्शन चेक करेंगे। The role of culture in the cognitive processes, यानी कल्चर का क्या रोल है संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में, संस्कृति का, संस्कृति की क्या भूमिका है। देखिए संस्कृति की भूमिका पियाजे अलग मानते हैं और वाइगोत्स्की अलग मानते हैं, वाइगोत्स्की ज्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। आपके दिमाग के विकास में दोनों ही कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थियरी है, यानी आपके दिमाग के विकास की थियरी है। कॉग्निशन मतलब जो भी काम दिमाग से हो, सोचना, समझना, तर्क करना, जो भी काम दिमाग से हो रहे हैं वो सब कॉग्निशन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है देयर व्यूज ऑफ रिलेशनशिप। तो यहाँ तो अंतर है, डिफरेंस है, समानता नहीं है। कल्चर पे पियाजे कुछ और कहेंगे, वाइगोत्स्की कुछ और कहेंगे। पियाजे कम महत्व देते हैं, वाइगोत्स्की ज्यादा महत्व दे रहे हैं संस्कृति को। Their views of relationship between language and thought, भाषा और विचार पे भी ये अलग सोचते हैं। वाइगोत्स्की कहते हैं भाषा और विचार दोनों महत्वपूर्ण हैं, साथ साथ चलते हैं, फिर बाद में मर्ज हो जाते हैं, समानांतर चलते हैं, पैरेलली चलते हैं इनिशियल ईयर्स में, बाद में जाके मर्ज हो जाएंगे। वहीं पियाजे कहते हैं पहले विचार आता है फिर भाषा आती है, यानी thought comes before language, thought not only comes before language but also decides it. ठीक है जी। Focus on stage like progression in children's development, इसमें भी ये अलग है कि पियाजे की भाषा में देखेंगे तो डेवलपमेंट डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, असतत हो जाएगा, क्योंकि स्टेजेस में होता है, चार चरणों में बांटा है उन्होंने, जो कि आप जानते ही हैं, S P C F, sensory motor, pre operational, concrete operational और फॉर्मल ऑपरेशनल। बिल्कुल छोटे छोटे फंडे आपको याद कराए हुए हैं, अभी नए जुड़े हैं तो हो जाएंगे, दिक्कत नहीं लेनी। तो एस पी सी एफ, और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर किस चीज की, वाइगोत्स्की की, तो उन्होंने एक भी स्टेज नहीं दी है डेवलपमेंट की, तो वो तो डेवलपमेंट को कॉन्टिन्यूअस यानी सतत मानते हैं। वाइगोत्स्की सतत कह रहे हैं, कॉन्टिन्यूअस कह रहे हैं डेवलपमेंट को, और पियाजे डिसकॉन्टिन्यूअस कह रहे हैं, तो दोनों में अंतर है। तो यहां भी अंतर, लैंग्वेज एंड थॉट में भी अंतर, कल्चर के रोल में भी अंतर, स्टेजेस में भी अंतर, लेकिन एक चीज में दोनों साथ जाते हैं, एक चीज पे दोनों अग्री करेंगे, एक चीज पे दोनों सहमत होंगे पियाजे और वाइगोत्स्की के बच्चों की स्वयं की शिक्षा में संलग्नता और जुड़ाव, यानी बच्चे का सक्रिय होना कितना महत्वपूर्ण है, एक्टिव होना कितना महत्वपूर्ण है, बच्चे का नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करना, ज्ञान की रचना करना कितना महत्वपूर्ण है। एक्टिव दोनों ही रखते हैं बच्चे को, क्यों? क्योंकि दोनों ही रचनावादी हैं। क्या है दोनों? रचनावादी हैं, पियाजे हों चाहे वाइगोत्स्की हों। एक छोटी सी बात है जो मुझे यहाँ पे आपके साथ शेयर करनी ही होगी कि दोनों क्या है, रचनावादी हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं। रचनावाद जिसपे आपका एनसीएफ बेस्ड है, एक स्कूल ऑफ थॉट है, यानी एक विचार है साइकोलॉजी में, कंस्ट्रक्टिविस्ट जिसको हम कह रहे हैं, कंस्ट्रक्टिविज्म, तो दोनों ही कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं।
बस रचनावादी हैं, यानी बच्चे को ज्ञान की रचना करने पे फोकस करेंगे, रचनावादी हैं। दूसरा, पियाजे जो हैं वो रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट कहे जाते हैं, उग्र रचनावादी कहे जाते हैं, क्योंकि ये बच्चे की एक्टिविटी पे सोनली ज्यादा महत्व देते हैं बजाय कि समाज और संस्कृति के। तो पियाजे की जब हम बात कर रहे हैं तो पियाजे हैं आपके रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट, रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट। और एक विचारधारा है रचनावाद, उसमें भी एक विचारधारा है रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म जिसको पियाजे बिलोंग करते हैं, और दूसरी विचारधारा है सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट जिसको वाइगोत्स्की बिलोंग करते हैं, जिससे सामाजिक रचनावादी यानी समाज संस्कृति ग्रुप में सीखने पे सबसे ज्यादा जोर, कल्चर, इनकी थियरी का नाम ही है सोशियो कल्चरल अप्रोच, यानी सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है वाइगोत्स्की का, जो बच्चे के दिमाग की विकास की बात करता है। वाइगोत्स्की ने स्टेजेस में बात नहीं की है, तो ये विकास को क्या मान रहे हैं, कॉन्टिन्यूअस, सतत मान रहे हैं कि स्टेजेस की जरूरत ही नहीं है, ठीक। और जो लोग डिसकॉन्टिन्यूअस मानते हैं विकास को, क्योंकि विकास स्टेजेस में होता है, स्टेजेस में टूट करके चलता है, चार स्टेजेस दी हुई हैं पियाजे ने, तो जो भी स्टेजेस देगा वो तो डिसकॉन्टिन्यूअस ही माने, मानेगा विकास को, सिंपल बात है, है ना। तो एस पी सी एफ ये चार स्टेजेस हैं, सम पीपल कांट फोकस से याद रख सकते हो, sensory motor, pre operational, concrete operational और फॉर्मल ऑपरेशनल, ये पियाजे की चार स्टेजेस हैं। बात ठीक है। क्वेश्चन ने क्या पूछा था, बहुत बढ़िया आयुषी, क्वेश्चन ने हमसे पूछा क्या था, आते हैं उस पर, ठीक। सिंपल कुछ सिमिलैरिटीज थी आपके दिमाग में सेट हो जानी चाहिए कि सिमिलैरिटी लिख लें एक तरफ हम, यानी कॉमन क्या है पियाजे और वाइगोत्स्की में, कॉमन क्या है, समानता क्या है, अगर मैं कहूं हिंदी में समानता क्या है पियाजे और वाइगोत्स्की में, और दूसरी तरफ डिफरेंसेस या उनका डिफरेंट ओपिनियन कहाँ है, अंतर कहाँ है पियाजे और वाइगोत्स्की में। तो एक सबसे बड़ी जो समानता है कि दोनों रचनावादी हैं, वो बात अलग है पियाजे रेडिकल यानी उग्र रचनावादी हैं और वाइगोत्स्की जो हैं वो सोशल सामाजिक रचनावादी हैं। एक तो ये कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, ये कॉमन है। दूसरा दोनों ही बच्चे को एक्टिव रखने पे, सक्रिय रखने पे, क्योंकि कंस्ट्रक्टिविज्म क्या कहता है, अर्थ निर्माण, मीनिंग मेकिंग के थ्रू बच्चे को, बच्चा ज्ञान का सृजन कर सकता है। ये बात दोनों मानेंगे पियाजे और वाइगोत्स्की, ठीक। बच्चा नन्हा वैज्ञानिक है पियाजे कह रहे हैं, वाइगोत्स्की कह रहे हैं समाज और संस्कृति के साथ मिलकर अच्छा करेगा, ठीक। डिफरेंसेस में तो इनके जो थॉट एंड लैंग्वेज पे विचार है, यानी विचार और भाषा पे जो इनके विचार हैं वो अलग-अलग हैं। पियाजे कह रहे हैं पहले थॉट आया बाद में लैंग्वेज आई, वाइगोत्स्की कह रहे हैं थॉट और लैंग्वेज साथ-साथ चलते हैं, बाद में जो है मर्ज हो जाते हैं, ठीक। अगर मैं बात करूं और डिफरेंसेस पे तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंसेस है। कल्चर को महत्व यानी संस्कृति को महत्व वाइगोत्स्की ने ज्यादा दिया है, ठीक। तो ये मुख्य मुख्य बातें हैं जिनमें इनकी समानता और विविधता पाई जाएगी। कल्चर की हमने बात कर ली, एक्टिव एंगेजमेंट की बात कर ली, जो डिसकंटिन्यूअस और कॉन्टिन्यूअस कहना है, विकास ये तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, विकास जो है वो कॉन्टिन्यूअस प्रक्रिया है वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग, तो कॉन्टिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस होने पे अंतर है। विकास देखिए, डेवलपमेंट को आपको कॉन्टिन्यूअस ही मानना है, सतत ही मानना है, जीवन पर्यंत चलता है, वूम्ब टू टूम यानी गर्भ से कब्र तक चलता है।
लेकिन जो लोग डिसकंटिन्यूअस कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि स्टेजेस में टूट करके चलेगा, वो ये नहीं कह रहे कि रुक जाएगा एक टाइम के बाद। इस बात को जरूर समझना है, ठीक। चलिएगा, खैर आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर सिंपल है, फर्स्ट ऑप्शन जहां पे बच्चा एक्टिव है, ये बात तो दोनों ही मानेंगे। पर टीचर क्या है कंस्ट्रक्टिविज्म के अकॉर्डिंग? फैसिलिटेटर है, इसी पे आपका एनसीएफ बेस्ड है। आजकल मॉडर्न डे में हम कंस्ट्रक्टिविज्म को बहुत फॉलो करते हैं, मानते हैं, क्योंकि ये बच्चे के लिए काफी हेल्पफुल है। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन है, कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। फटाफट से बताओ, अभिकथन क्या है? एक स्टेटमेंट है जो कहता है शिक्षकों को शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सम्मान करना चाहिए और सभी शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार अपने शिक्षण को समायोजित करना चाहिए। यानी teachers should respect the individual differences, के बच्चों में विभिन्नताएं पाई जाएंगी, मुझे कुछ और पसंद होगा, निशा को कुछ और पसंद होगा, किसी को कुछ और पसंद होगा। आप में से कई लोग होंगे जिन्हें कोई सब्जेक्ट ज्यादा पसंद होगा, कोई टीचर ज्यादा पसंद होगा, दूसरे होंगे जिन्हें कुछ और पसंद होगा। तो विभिन्नताएं होती हैं बच्चों के इंटरेस्ट में, नीड में, उनके एप्टीट्यूड, उनके एटीट्यूड में, ये बात सही है। And adapt their teaching to cater to needs of all students. आपको तीस बच्चे हैं अगर क्लास में, जो रेशो है आरटीई के अकॉर्डिंग, तो होने नहीं चाहिए, एक रेशो चालीस से ज्यादा नहीं होने चाहिए, लेकिन कई बार होते हैं। तो मान लीजिए तीस चालीस बच्चे हैं क्लास में, सबका इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड, सीखने का तरीका, सीखने की speed, pace of learning different होगा। ये बात सही है, ट्रू है ये बात, कोई दिक्कत नहीं है। टीचर को सभी का ध्यान रखना है, धीमे सीखने वाले का भी, तेज सीखने वाले का भी। रीजन क्या है इसका? Collaborations, group works and interactions among students should be avoided while teaching a class of diverse learners. यानी शिक्षकों को विविध पृष्ठभूमि के शिक्षार्थियों को पढ़ाते समय उनके बीच सहयोग, समूह कार्य और बातचीत से बचना चाहिए। मतलब विविध पृष्ठभूमि के अलग-अलग बच्चे हैं, अलग-अलग घर में भाषाएं बोली जाती हैं, इंटरेस्ट है, एप्टीट्यूड है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं कुल मिलाकर के, तो इनको अवॉइड कर देना चाहिए। जब डाइवर्स क्लास मतलब विविधता वाले बच्चे हैं तो वहां कोलैबोरेट ना कराएं, ग्रुप में ना सिखाएं। क्यों ना सिखाएं भाई, ग्रुप में तो बच्चा अच्छा सीखता है, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो ये बात आपकी फॉल्स है। तो A is true but R is false. तो आर जब ठीक ही नहीं है, अब इसके लिए क्या चेक करें? इसमें तीन स्टेप होते हैं ए आर वाले क्वेश्चंस में, ये जो असर्शन कथन कारण वाले क्वेश्चंस होते हैं, इनमें तीन स्टेप होते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के। सिंपल ए आर, आपको पहले देखना है क्या असर्शन राइट है कि रॉन्ग है, सही है कि गलत है, ये आपको पता करना होगा। फिर आप रीजन पढ़ते हैं इसका, फिर आप देखते हैं क्या ये स्टेटमेंट अपने आप में सही है या गलत है, तो वो पता करेंगे। फिर थर्ड स्टेप है कि क्या ये रीजन इस कथन के लिए सही है, क्या ये कारण इस असर्शन के लिए सही है, है ना। ऐसा हो सकता है दोनों आपस में अलग-अलग सही हो बट एक दूसरे के लिए सही ना हो, समझ रहे हो ना बात। तो अगर हम बात करें यहाँ पे, तो फिर थर्ड स्टेप होता है क्या ये रीजन इस असर्शन के लिए ठीक है या नहीं। तो ये तीन स्टेप की प्रोसेस होती है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, जिसमें से अगर पहला स्टेटमेंट गलत हो गया और दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया तो दोनों गलत हो गए। अब आपको पता है पहला ठीक है बट इसका रीजन ठीक नहीं है, इसके लिए रीजन अपने आप में ही गलत है, तो फिर ठीक है या नहीं चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे सिंपल है कि रीजन ही गलत हो गया, तो ए तो सही है बट आर फॉल्स है, simple. A is true but R is false. बात ठीक है या नहीं है?
इतनी बात क्लियर है? तो first option is the right answer, simple as that. चलिएगा आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है भाई? क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है which of the following correctly describes. देखिए करेक्टली लिखा हो, अवॉइड लिखा हो, नॉट लिखा हो, इन बातों को ध्यान से पढ़ना है। अगेन अगर आप ध्यान से पढ़ लेते हैं आधा काम आपका क्वेश्चन का खत्म हो जाता है, अगर आपने ठीक से पढ़ लिया है क्वेश्चन को। ठीक, देखिएगा फटाफट से देखिएगा, समझते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। अगर हम देखें यहाँ क्वेश्चन नंबर थ्री जो कह रहा है which of the following correctly describes culturally responsive teaching to cater to diverse groups of students. Diverse group एक बहुत ही पॉजिटिव वर्ड है, यानी विविध विद्यार्थी, यानी डिफरेंट डिफरेंट क्षमताएं इंटरेस्ट रखने वाले विद्यार्थी होंगे क्लास में। तो छात्रों के विविध समूहों को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक रूप से उत्तरदायी शिक्षण है, यानी जहां बच्चों की संस्कृति का ध्यान रखा जा रहा है, बच्चों की नीड्स, उनके इंटरेस्ट, वो किस बैकग्राउंड से आ रहे हैं, उनका ध्यान रखा जा रहा है, भेदभाव नहीं, ध्यान रखा जा रहा है, उनको हम फैसिलिटेट कर रहे हैं। तो किस चीज का ध्यान रखना है? इंटेंशनल, सुविचारित, यानी प्रॉपर एक अच्छे इंटेंशन से आपने प्लान किया हुआ हो, अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को, लेसन प्लानिंग की हुई हो। अडेप्टिव, बच्चों की नीड के अकॉर्डिंग, वातावरण के अनुसार, कल्चर के अनुसार आप अडेप्ट कर लें, ऐसे एग्जांपल्स दें जो बच्चों के जीवन से जुड़ पाए। ठीक है, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन होता है, विभेदी अनुदेशन, अलग-अलग बच्चे की नीड इंटरेस्ट के हिसाब से आप वेरिएशन ला पाए अपने टीचिंग में। ठीक, स्टैंडर्डाइज्ड एकदम खराब शब्द है, मानकीकृत सुनने में अच्छा लगता है स्टैंडर्ड, बट काम का नहीं है आपके क्लासरूम में, क्योंकि ये है सेम फॉर ऑल, और जबकि आप सबके लिए सेम मेथड मत इस्तेमाल कीजिए, डिफरेंट फॉर डिफरेंट लर्नर्स ये होना चाहिए, जो कि डिफरेंशिएटेड में होता है। तो ये तीनों बातें सही हैं, फोर्थ ऑप्शन गलत है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड पहले ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो ये सही है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर है फोर, देखिएगा क्या कहता है question number four. According to Jean पियाजे how are children different from adults. पियाजे के अनुसार बच्चे कैसे अलग होते हैं अडल्ट से, ये क्लासिक क्वेश्चन है सीटेट का, इसको क्वेश्चन ऑफ सीटेट है ना, या जो भी आप कहना चाहें है ना, all time favourite question of CTET आप इसको घोषित कर सकते हैं। जीवन पर्यंत आता ही रहा है, जब से जीवन पर्यंत मतलब सीटेट शुरू हुआ है दो हज़ार ग्यारह से, पता नहीं कितनी बार रिपीटेडली आया है, चाहे वो ऑनलाइन क्वेश्चन हो, चाहे वो ऑनलाइन पेपर हो, ऑफलाइन पेपर हो, ये क्वेश्चन पीछा नहीं छोड़ता, ये पूछा जाता रहा है टाइम एंड अगेन। तो क्या कहता है ये क्वेश्चन, सिंपल बात है, पियाजे ये कह रहे हैं बच्चे बड़ों से अलग कैसे हैं, इतनी बात बता दो, बाकी सारी बातें गई तेल लेने। ठीक, तो फटाफट से बताना है कि बच्चे वयस्कों से कैसे भिन्न हैं, किसकी भाषा में, पियाजे की भाषा में। भैया पियाजे ये कह रहे हैं कि आप खुद पहचानो, फिर आगे बात करेंगे। पहला ऑप्शन है children's thinking is qualitatively different from that of adults, यानी बच्चों की सोच वयस्कों से गुणात्मक रूप से भिन्न होती है।
बच्चे बड़ों से कैसे अलग हैं का यहाँ पे सिंपल मतलब है उनकी थिंकिंग प्रोसेस कैसे अलग है, ठीक। तो children's thinking is qualitatively different, बच्चों की जो सोच है, उनका चिंतन है, वो वयस्कों से गुणात्मकता में भिन्न है, क्वालिटी में डिफरेंट है। हमें क्या पता, अभी हम तीन ऑप्शन और पढ़ेंगे फिर बताएँगे आपको, है ना। सेकेंड ऑप्शन है children's thinking is quantitatively different from that of adults. कभी भी पहला ऑप्शन देख करके टिक मार के आगे नहीं बढ़ जाना है, क्योंकि बाकी के तीन ऑप्शन भी बहुत महत्वपूर्ण है, हो सकता है उससे बेहतर ऑप्शन कहीं अवेलेबल हो। ये फंडा जीवन में अप्लाई नहीं करना है कि इंसान सही लग रहा है, पसंद आ गया, फिर उसके बाद अभी रुकना है, नहीं और बेहतर ऑप्शंस देखेंगे, है ना। वो अरेंज मैरिज का अलग गेम नहीं खेलना, इधर आ जाओ, है ना। देखो एक बार, children's thinking is quantitatively different from that of adults. बच्चों की सोच मात्रात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है, यानी क्वांटिटी में कि बच्चे ज्यादा सोचते हैं, बड़े कम सोचते हैं, या बड़े ज्यादा सोचते हैं, बच्चे कम सोचते हैं। क्या ऐसा है? अभी देखेंगे। Children are dependent on adults while adults and adults are independent, यानी बच्चे तो भाई डिपेंडेंट होते हैं, बात सोच की चल रही है, डिपेंडेंट सोचने में थोड़ी डिपेंडेंट होंगे कि मम्मी पापा जो कहेंगे वही सोचेंगे बच्चे, कुछ और भी सोच सकते हैं भाई। फोर्थ है adults are much more knowledgeable than children, यानी बच्चे, बच्चों की तुलना में वयस्क तो बस क्या, क्या बताएँ, बहुत ही अच्छे होते हैं। ऐसा नहीं है, पियाजे कह रहे हैं कि बच्चे जो हैं वो क्वालिटी में डिफरेंट सोचते हैं, यानी अमाउंट सेम है, चाहे वो बच्चों की सोच की हो चाहे वो बड़ों की सोच की हो, मात्रा सेम है, प्रकार अलग है, यानी काइंड अलग है। ठीक, कैसे अलग है? अब हम सिंपल बात यहाँ पे करेंगे, जो अमाउंट है सोच का, सोच की जो मात्रा है, अमाउंट और काइंड कहते हैं इसको, प्रकार। अमाउंट सेम है, जितने थॉट्स, मतलब जितना आप सोच रहे हैं, जितने थॉट्स आपके दिमाग में आ रहे हैं, बच्चे के दिमाग में भी आते हैं। आपकी बस आपकी सोच की क्वालिटी डिफरेंट है, काइंड डिफरेंट है, यानी प्रकार अलग है। आपका दिल टूटा है, आप उस पर सोच रहे हैं, बच्चे का खिलौना टूटा है, वो उस पर सोच रहा होगा, मतलब क्वालिटी में अंतर है बच्चे की और आपकी सोच की, ठीक है ना। अब ये मत कहना हमारी क्वालिटी बहुत अच्छी है, अब देख लो किसकी अच्छी क्वालिटी। तो, तो अमाउंट, अमाउंट सेम है, क्वांटिटी सेम है, अगर मैं दूसरे शब्दों में कहूँ क्वांटिटी इज सेम, है ना, मात्रा में कोई अंतर नहीं है एज पर पियाजे, लेकिन क्वालिटी में डिफरेंस है, गुणवत्ता में डिफरेंस है। हो सकता है आप किसी थियोरी पे विचार कर रहे हो और बच्चा विचार कर रहा हो कि ये पेड़ से फल नीचे क्यों आ रहा है, है ना, न्यूटन बन जाए क्या पता बच्चा, बादल चल क्यों रहे हैं, ये चाँद मेरे साथ साथ घूमता है क्या। तो बच्चे की सोच तो चल रही है उसकी भी, क्वांटिटी तो है ही, मात्रा तो बराबर है, लेकिन क्वालिटी में अंतर है, गुणवत्ता में अंतर है, प्रकार में अंतर है, ठीक है ना। तो ये कहानी है जो पियाजे कहते हैं कि बच्चों की सोच क्वालिटेटिवली डिफरेंट होती है, यानी अमाउंट तो सेम है, क्वांटिटी तो सेम है, बट काइंड में अंतर है, काइंड में सेम नहीं है, सोच क्वालिटी में सेम नहीं है वयस्कों से। सिंपल बात, बात सही है या नहीं है? बहुत बढ़िया। चलिए खैर, हाँ पीडीएफ मिल जाएगी, आप करियर will ऐप डाउनलोड करके वहां सिलेबस की पीडीएफ तो फ्री ही मिल जाएगी ऑफकोर्स, ठीक। तो क्वांटिटी में अंतर होता है, क्वालिटी में नहीं, यानी क्वांटिटी मतलब मात्रा तो सेम है, जितना आप सोच रहे हैं उतना बच्चा भी सोचता है, क्वालिटी गुणवत्ता डिफरेंट है।
प्रकार डिफरेंट है, वो अलग मुद्दों पे सोचता है, आप अलग मुद्दों पे सोचते हैं, ठीक। चलिए खैर, तो यहाँ पे समझ लेते हैं, ऐसा नहीं होता कि बच्चे डिपेंडेंट हैं या वो क्वांटिटी में अंतर नहीं, क्वांटिटी या अमाउंट में अंतर नहीं है, क्वालिटी में अंतर है, सिंपल एज दैट। बच्चों की सोच वयस्कों से गुणात्मक रूप से भिन्न है, सिंपल। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा और समझिएगा क्या कहता है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है you are a teacher who wants to help your students develop metacognitive skills, which of the following strategies is most likely to foster this type of thinking? यानी आप एक शिक्षक हैं जो बच्चों को या अपने छात्रों को परासंज्ञानात्मक कौशल विकसित करने में मदद करना चाहते हैं। मेटाकॉग्निटिव स्किल्स कौन सी होती हैं? होती हैं थिंकिंग बियॉन्ड थिंकिंग, रिफ्लेक्ट करना, प्लान करना, रिव्यू करना, यानी आपके दिमाग के थोड़ा खर्चा यहाँ पे होता है थिंकिंग प्रोसेस का, थिंकिंग बियॉन्ड थिंकिंग, ये मेटाकॉग्निशन है, परासंज्ञान, संज्ञान के परे जाकर के सोचना, ठीक, विकसित करने में मदद करता है। निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति इस प्रकार के चिंतन को बढ़ावा देने में अधिक बेहतर साबित होगी? फटाफट से बताइए। तो पहला ऑप्शन है providing students with summarised notes for assignment, यानी बच्चों को नोट्स दे दो तो वो कहाँ पे सोच, सोच चिंतन पे थोड़ी ज्यादा जोर पड़ेगा। नोट्स मिल गए, आपने पढ़ लिए, याद कर लिए, तो इसमें तो ऐसा नहीं है। जहाँ दिमाग पे ज्यादा जोर पड़े, जहाँ सबसे ज्यादा सोचना पड़े, वही ऑप्शन मेटाकॉग्निशन के केस में सही होगा। सेकेंड है assigning homework that requires memorisation and recall, जहाँ पे ये वर्ड मेमोराइजेशन, रिकॉल, रटना, याद करना, ये मिल जाए वो एकदम एक्टिव नहीं होता बच्चा, और जहाँ बच्चा एक्टिव नहीं होता वो ऑप्शन खराब होता है, सिंपल। थर्ड है giving students marks instead of qualitative feedback on their performance, छात्रों को आप सिर्फ उनके प्रदर्शन पे गुणात्मक प्रतिपुष्टि देने की बजाय कि बेटा यहाँ ऐसे बेहतर कर सकते हो, उसकी बजाय सिर्फ नंबर दे दे रहे हो, तो नंबर दे देने से कुछ इंप्रूव नहीं हो जाएगा, आपको फीडबैक भी देना है। फिर आता है fourth option, encouraging students to reflect on their own learning and thinking process. Thinking about thinking, reviewing, reflecting, ये सब मेटाकॉग्निशन के स्टेप्स हैं, मैंने आपको नोट्स में भी दिए हुए हैं और जब हम डिस्कस करते हैं वहां पे भी ये बात हुई है। को अपने स्वयं के सीखने और सोचने की प्रक्रिया पर विचार करने के लिए प्रोत्साहित करना, फोर्थ ऑप्शन हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, वाइगोत्स्की के बारे में है सवाल, क्या कहता है? According to Lev Vygotsky what is the relationship between language and thought, यानी वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा और विचार के बीच में क्या संबंध है। अब ये भाषा और विचार अपने आप में एक टॉपिक है आपका, एक नंबर में पूछा जाता है। अब ये आपको पियाजे में भी पढ़ना है या अलग से भी पढ़ना है। और पियाजे और वाइगोत्स्की क्या कहते हैं लैंग्वेज एंड थॉट पे, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक। तो लैंग्वेज एंड थॉट लेव वाइगोत्स्की के ये दूसरे प्रकार का क्वेश्चन है जो क्लासिक क्वेश्चन कह सकते हैं, सीटेट के one of the favourite questions में से ये आएगा। ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको लेव विद आंसर्स टेलीग्राम पे। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा और विचार के बीच क्या संबंध है बताइए। तो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही ये बताया था कि पियाजे क्या कहते हैं उसको लैंग्वेज एंड थॉट पे, और वाइगोत्स्की क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है language and thought are independent of each other, ये तो बात वाइगोत्स्की कहते हैं।
और बाद में वो इंटर रिलेटेड हो जाते हैं, ये भी कहते हैं। तो ये इनिशियली तो ठीक लग रही है। Language and thought are complex inter related processes of development, भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रियाएं हैं। Language does not shape thought, ऐसा नहीं है। लैंग्वेज, थॉट शेप लैंग्वेज, ये तो पियाजे कह रहे हैं एक बार को। दोनों के साथ जाना है हमें कि दोनों किस बारे में मानेंगे। तो लेव वाइगोत्स्की लिखा है यार, दोनों नहीं लिखा है, सिर्फ वाइगोत्स्की देखना है हमको, सिर्फ वाइगोत्स्की देखना है। तो language and thought are independent of each other, बात सही थी, लेकिन यहाँ पे ये भी लिखा होना चाहिए था in the initial stages of life, जीवन के दो तीन साल शुरुआती सालों में भाषा और विचार अलग अलग चलते हैं, पैरेलली समानांतर चलते हैं, बाद में मर्ज हो जाते हैं। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन ही बनता है वैसे कि language and thought are complex interrelated processes of development, भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रिया है, कॉम्प्लेक्सली यानी जटिल रूप से आपस में जुड़ा हुआ है भाषा और विचार। भाषा मदद करती है विचार में, विचार मदद करता है भाषा में, दोनों इंटरमिंगल्ड हैं, इंटर रिलेटेड हैं, ऐसा वाइगोत्स्की कहते हैं, मर्ज हो जाते हैं एक दूसरे में। पहले लैंग्वेज अलग चलती है, विचार अलग चलता है, फिर ये थॉट और लैंग्वेज मर्ज हो जाते हैं, कॉम्प्लेक्स है। तो सेकेंड ऑप्शन ही यहाँ सही है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर सेवन, फटाफट से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है a teacher asks herself how can I provide experiences that require students to classify different types of objects in the environment and analyse their classification schemes, which intelligence is she using to try to promote in students. मतलब कौन सी इंटेलिजेंस को प्रमोट करना चाहती हैं टीचर जब वो ये कह रही हैं कि ये गार्डनर की जो आठ प्रकार हैं बुद्धि के, उनसे क्वेश्चन है। गार्डनर से एक क्वेश्चन आता ही आता है, मल्टीपल इंटेलिजेंस, मल्टी डायमेंशनल भी कह देते हैं जिसको हम। तो एक शिक्षिका खुद से ये पूछ रही है कि मैं ऐसे अनुभव कैसे प्रदान करूं बच्चों को जिससे छात्रों में पर्यावरण के विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को वर्गीकरण की क्षमता आ जाए। यानी बच्चों को पता हो जब वो ये पेड़ देखे, पौधा देखे, प्लांट देखे कि ये किस कैटेगरी का है, ये वाला फल, ये वाली जो फसल है ये किस सीजन में होती है, मतलब एनवायरमेंट को लेकर के। अब वो पौधे हो सकते हैं एनवायरमेंट में, कुछ भी हो सकता है। तो प्रकृति वाली सोच, प्रकृति की बुद्धि चाहिए, यानी नेचुरल इंटेलिजेंस या नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस विकसित करने की बात कर रही है अध्यापिका। प्राकृतिक बुद्धिमत्ता जो आपके आ, किसानों में बेहतर मिलेगी, है ना, या फिर अगर फार्मर्स में, आपके बर्ड वॉचर्स में, आपका जो भी जूलॉजिस्ट, बॉटनिस्ट, गार्डनर, जिनको पौधे वगैरह का शौक है, उन लोगों में ही ज्यादा पाई जाती है। तो ये नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस हो गई। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट, देखिएगा, जवाब दीजिएगा। Feedback to the students in a classroom is most effective when. Child centred classroom पे हम डिस्कशन करते हैं। छात्रों के लिए कक्षा में प्रतिक्रिया सबसे अधिक प्रभावी होती है, यानी फीडबैक कितना महत्वपूर्ण है और कब महत्वपूर्ण है बच्चों के लिए क्लासरूम में, फटाफट से बताइए। अगर हम बात करें, पहला ऑप्शन है it focuses on what the child can not do rather than what they can do, यानी प्रतिक्रिया या अच्छा फीडबैक जब मिलेगा जब बच्चे, आप इस बात पे ध्यान दे रहे हैं एज अ टीचर कि क्या नहीं कर सकता बच्चा। अगर आपका ध्यान इसी बात पे कि तुमसे ये नहीं होगा, तुम ये नहीं कर सकते, तो बच्चा नहीं सीखेगा, वो डिमोटिवेट हो जाएगा। तो ये तो गलत हो गया। बच्चे के पक्ष में रहना है आपको कुछ भी करके।
बच्चा सेंटर में है पूरे एजुकेशन सिस्टम के, तभी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन कह रहे हैं हम। सेकेंड ऑप्शन है it centres around the test and exams at the end of the year. बस साल के अंत में परीक्षा पे फोकस करो, तो ये भी गलत तरीका है। बच्चे को एक्टिव रखना है, सिंपल वही फंडा है, सारे पेडागॉजिकल क्वेश्चंस उसी से सॉल्व हो जाएंगे कि जहां बच्चा सक्रिय है। It assigns comparative ranks to the students, rank देने से कौन सा फीडबैक मिल जाएगा भाई। It occurs during as well as after the learning activity, तो फीडबैक वो बेस्ट है जो सीखने के दौरान और सीखने के बाद भी हो, होता रहे कि आप अभी सीख रहे हैं, आपको यही फीडबैक मिल जाएगा, कहाँ गलती कर रहे हैं, क्या पूछना चाह रहा है क्वेश्चन, आउट ऑफ कितने क्वेश्चन सही हुए कितने गलत हुए वो अंत में पता लग जाएगा। तो फीडबैक साथ साथ मिल रहा है, जब लर्निंग हो रही है तब भी, और जब लर्निंग खत्म हो गई है, वो चैप्टर खत्म हो गया तब भी, लर्निंग एक्टिविटी के बाद भी और साथ भी, ड्यूरिंग, जिसको हम असेसमेंट फॉर लर्निंग कहते हैं एक तरह से। क्वेश्चन नंबर 9 है, Rama is a teacher who is implementing Vygotsky's theory in her classroom and she assigns her students to work in groups to complete a challenging task. तो रमा एक टीचर हैं जो वाइगोत्स्की की थियरी को फॉलो करती हैं। वाइगोत्स्की की थियरी क्या कहती है, ग्रुप में सिखाइए, है ना, सोसाइटी के साथ सिखाइए। तो इन्होंने क्या किया है, बच्चों को ग्रुप वर्क असाइन कर दिया है जिसमें बच्चे कोई एक टास्क कर रहे हैं ग्रुप में। फिर आती है बात during the task one student struggles to understand a key concept. एक बच्चे को एक की कॉन्सेप्ट, एक महत्वपूर्ण संप्रत्यय है जो समझ नहीं आता है। What would be the most effective way for Rama to help this students? एक बच्चे को कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया, अब इस बच्चे को मदद करने के लिए रमा क्या करे बेस्ट? तो पहला ऑप्शन, रमा एक टीचर है, ठीक। पहला है assign a different task to the students, that आपको अपने आप को रमा की जगह रख के देखना है, क्योंकि आप भी टीचर ही बनने वाले हैं, कई लोग पढ़ा रहे होंगे ऑलरेडी प्राइवेट स्कूल्स में, ठीक। तो अगर हम देखें एक टास्क दे देंगे बच्चों को जिसमें that is better suited to her abilities, छात्र को एक ऐसा काम दे दें जो उसकी योग्यता के अनुकूल हो, लेकिन बच्चा जहां अटक रहा है उसमें भी तो सॉल्यूशन देना है। ये थोड़ी कि मुझे आता है क्लास सिक्स्थ का तो आप कक्षा छह के सवाल दे दो, सातवीं में मैं हूं और वहां मुझे समझ नहीं आ रहा तो आप कहो बेटा तुम छठी का काम कर लो, तो वो गलत हो जाएगा। जहां दिक्कत है वो सीखना है ना, ये थोड़ी कि जो आता है उसको वही दे दो काम, फिर जहां डाउट है वहां तो सॉल्व नहीं हो पाएगा। फिर सेकेंड है work through the problem with the student and providing guidance and feedback as needed while involving with other group members, यानी छात्र के साथ समस्या पर काम करें और समूह के अन्य सदस्यों को शामिल करते, शामिल करते हुए आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि प्रदान करें। ठीक है भाई, समस्या पर काम कर सकते हैं छात्र के साथ। और ऑप्शन देख लेते हैं, provide the student with the answer to the problem so the group can move on, यानी बच्चे को सीधा आंसर बता दो कि ग्रुप आगे बढ़ सके। नहीं, आपको तो हर बच्चे का ध्यान रखना है, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन तभी तो कह रहे हैं हम, विभेदी अनुदेशन। फोर्थ ऑप्शन है encourage the student to try to solve the problem on her own, यानी आप बच्चे को क्या करेंगे, एनकरेज करेंगे कि भैया अपनी समस्या खुद से समझाओ, इधर उधर की बात ना करो, सिंपल बात।
क्वेश्चन नंबर 9 देख लो, assign a different task to the student that is better suited to her abilities. भैया आपको जहां प्रॉब्लम है वहां सॉल्व करनी है, work through the problem with the student. हाँ, बच्चे के साथ आप काम करिए और प्रोवाइड करिए guidance and feedback as needed while involving other group members. तो बाकी ग्रुप में क्योंकि काम चल रहा है ना, तो बाकी बच्चों को भी इन्वॉल्व करके जहां जरूरत हो वहां बच्चे की हेल्प करनी है। लास्ट ऑप्शन था एनकरेजिंग द स्टूडेंट टू, ये तो हमने कट कर ही दिया था, try to solve the problem on her own. खुद से जब वो अटक ही गया है बच्चा, की कॉन्सेप्ट में स्ट्रगल ही कर रहा है, और अगर ये बी ऑप्शन नहीं होता तो हम डी के साथ चले जाते, हमें कोई तकलीफ थी नहीं, ठीक।